हेलो दोस्तों, ntpc एवं group d भर्ती से जुड़े छात्रों की कई मांगे थे, जैसे कि ntpc में 20 गुना यूनिक कैंडिडेट का रिजल्ट दिया जाना, group d से सीबीटी टू एग्जाम हटाया जाना, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एवं मेडिकल स्टैंडर्ड से जुड़े कई मांगे छात्रों की थी, जिसके लिए छात्रों ने लगातार तीन दिन तक 24 से लेकर 26 जनवरी तक फिजिकल प्रोटेस्ट किया। इसके बाद कई स्टूडेंट पर कार्रवाई की गई। तो ये ntpc एवं group d से जुड़े जो मामले थे, ये मामले राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग तक पहुंच गए। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की तरफ से आठ हफ्ते के भीतर रिपोर्ट मांगी गई है। तो चलिए आप लोगों को पूरा मामला समझाते हैं, आखिर पूरा मामला है क्या, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं कि ये पेपर कटिंग आज की है, जिसमें बताया गया है कि आयोग ने आठ हफ्ते में कार्रवाई की मांगी रिपोर्ट। इसमें आगे कहा गया कि रेलवे भर्ती बोर्ड ntpc परीक्षा में धांधली के आरोप पर हुए बवाल और छात्रों के खिलाफ पुलिस की बर्बर कार्रवाई मामले में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग दिल्ली ने आठ हफ्ते में कार्रवाई की रिपोर्ट देने को कहा है। छात्रों पर पुलिस ने ला, पुलिस के लाठीचार्ज और हॉस्टलों में घुसकर तोड़फोड़ करने के मामले का संज्ञान राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने लिया था। इलाहाबाद हाईकोर्ट के अधिवक्ता गजेंद्र सिंह यादव ने शिकायत राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग दिल्ली में करते हुए वीडियो और फोटो भेजी थी। अधिवक्ता की शिकायत पर मानवाधिकार आयोग ने तब जवाब तलब किया था। गजेंद्र सिंह यादव को आयोग की ओर से जवाबी पत्र भेजा था। अब आयोग की ओर से पुलिस प्रशासन को पत्र भेजकर कहा गया कि मामले में क्या कार्रवाई की गई है, आठ हफ्ते के भीतर कार्रवाई का ब्यौरा भेजें। इस संबंध में शिकायतकर्ता अधिवक्ता को भी आयोग की ओर से पत्र भेजा गया है। तो प्रोटेस्ट के दौरान जो पुलिस ने छात्रों के हॉस्टल में घुसकर लाठीचार्ज किया था, इस मामले में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग दिल्ली ने आठ हफ्ते में कार्रवाई की रिपोर्ट देने को कहा है। तो देखिए पुलिस प्रशासन के द्वारा आखिर इस पर क्या जवाब दिया जाता है। तो ntpc एवं group d भर्ती के लेटेस्ट जैसे को और लेटेस्ट अपडेट आएगी, हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।